हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Testbook डॉट कॉम पर। मैं हूं आपका दोस्त नीतीश और हमारे साथ जुड़े हैं यहाँ पर गौरव सर। अब गाइज यहाँ पर दो तीन एस्पेक्ट में क्लियर करना चाहूँगा। पहले तो आंसर की तो आई, बट ऑब्जेक्शंस बहुत सारे आए, ठीक है। फिर आंसर की रिवाइज भी हुई, उसके बाद भी कुछ ऑब्जेक्शन रहे, ठीक है। बट गाइज अगर आपको लगता है कि अभी भी आपके एग्जाम में कोई ऑब्जेक्शन क्वेश्चन है तो उसको रेज करना है, ठीक है। ये अवेयरनेस होता है, ठीक है, हम लोग अवॉइड कर देते हैं, बट आपको करना चाहिए क्योंकि हमारे ही मार्क्स है वो, ठीक है। हमने सही किया तो हमको उसका मार्क्स मिलना चाहिए। तो आपको सारे जितने भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करके चेक करना है, कहीं हमने गलती तो नहीं कर दी है फिर से, ठीक है। अब आगे गाइज यहाँ पर थोड़ा डिस्कशन करेंगे। अब यहाँ पर बहुत सारा रिवीजन हुआ, that is answer की आई, आंसर की रिवाइज हुई। अब उसके बाद क्या क्या यहाँ पर इफेक्ट पड़ सकते हैं, कट ऑफ क्या क्या हो सकती है गाइज। यस, एक मेजर इशू है ये कट ऑफ का। अब गाइज यहाँ पर हम लोग कोशिश तो जरूर करेंगे कि जानने का कि क्या क्या चेंजेस ओवरऑल देखने को मिलेंगे। तो पहले तो एग्जाम पैटर्न आपको पता है कि यहाँ पर science, mathematics, reasoning and current affair, current affair general awareness कहूँगा, ठीक है। Hundred question, hundred marks, ninety minutes आपके पास ये समय था। गाइस हम इसको बार बार क्यों दिखाते हैं, क्योंकि आ, अगर नेक्स्ट टाइम, ठीक है, नेक्स्ट टाइम आपको लगता है कहीं ना कहीं आप लैग करके, तो इसको आप कैसे यहाँ पर मैनेज कर सकते हो। और यहाँ पर यही पूरा डिसाइडिंग फैक्टर है आपकी जॉब सिलेक्शन का, ठीक है। जॉब है, बड़ी बात है, तो इसको देखना, इसको पहचानना, इसको टाइमली सॉल्व करना और यहाँ पर मैनेज करना अच्छे से, यही आपका एक छोटा सा काम रहता है यहाँ पर। तो रांची की अगर देखा जाए, हम प्रीवियस का टॉप पे थोड़ा लाइट मारेंगे यहाँ पर। तो guys forty seventy six point three zero, फिर से मैं थोड़ा रिवाइज करना चाहूँगा जो भी अपने पास प्रीवियस ईयर है। जैसे अब कोलकाता है, कोलकाता एटी पॉइंट फाइव सेवन, फिर भुवनेश्वर है seventy three point eight six. अब गाइज यहाँ पर जो कट ऑफ गई थी ना, तो मैं फिर से यहाँ पर एक चीज़ कहना चाहूँगा कि कट ऑफ का सिनेरियो बिल्कुल चेंज हो चुका है, मतलब नॉर्मलाइज नॉर्मलाइजेशन का सिनेरियो बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब पहले जैसा नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, अब आपका परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा। तो इसलिए ये मेजर चीज़ है जो कि हमको जाननी है। फिर भी फिर भी अगर बात करूं यहाँ पर क्या कट ऑफ, क्या आ, क्या रीजन का वाइज, रीजन वाइज क्या क्या इफेक्ट रहता है, ठीक है। आ, आगे बात करें अजमेर है 73 और आगे आगे बात की जाए तो अहमदाबाद 71। अब गाइस कुछ रेन हम लोग जोन वाइज कट ऑफ लेकर आए हैं यहाँ पर। गौरव सर आप बताना चाहेंगे कि जोन वाइज कट ऑफ में कैसे कैसे हम लोग जान सकते हैं यहाँ पर।
तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कि जो हमने ऑलरेडी पहले एक बार किया हुआ था आंसर की आने से पहले, रिवाइज आंसर की आने से पहले कट ऑफ, तो वहाँ पर हमने बात की थी कि सर सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव के बीच में कट ऑफ जाएगा। लेकिन वहाँ पर बहुत से लोग क्वेश्चन कर रहे थे कि अलग अलग जोन का, क्योंकि हम जब कट ऑफ दे रहे थे तो हम बच्चों ने बहुत कमेंट किया कि सर इलाहाबाद जोन का कितना कट ऑफ जाएगा, इस जोन का कितना कट ऑफ जाएगा। तो इस बार हमने डिसाइड किया कि इस बार हम जोन वाइज कट ऑफ लेके जाएंगे, जिससे वहाँ पर एक आइडिया लग सके, जो भी यहाँ पर हम दोस्त जिन्होंने भी तैयारी करके एग्जाम दिए तो उनको एक आइडिया लग सकता है कि मैं आगे की एग्जाम के लिए फर्दर के लिए तैयारी करूँ या नहीं करूँ। बट ऐसा नहीं है दोस्तों कि आप इसको बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट वो करना है, आपको सिर्फ एक ये लेके चलना है कि जितने भी लोग यहाँ पर इस कट ऑफ को क्लियर कर रहे हैं वो आगे के फर्दर की तैयारी कर सकते हैं। बट हाँ, जो लोग नहीं कर रहे इसका मतलब उम्मीद मत हारिए, क्योंकि अभी जब तक फाइनल रिजल्ट नहीं आ जाता वो तो हार नहीं माननी है, ठीक है, आपको फर्दर तैयारी करते रहनी है। अगर मैं बात करता हूँ कैटेगरी वाइज में, सबसे पहले हमने यहाँ पर मुंबई जोन को रखा है और मुंबई जोन थोड़ा सा सर यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो इसकी कट ऑफ जो है as comparison to the other स्टेट, यहाँ पे थोड़ा सा कट ऑफ ज़्यादा जाती है। तो यूआर की जो कैटेगरी पे हमने रखा है इसको 60 टू 65। और दोस्तों ये एनालिसिस जो है ये हमने आपको दिखाया भी था लास्ट टाइम कि हमने इसको पोल के थ्रू किया है, टेलीग्राम्स में जो हमने पूछे थे बच्चों से, जब हमने एनालिसिस किया था उस टाइम पर जो बच्चों ने रिस्पॉन्स किए उसके बेसिस पे यहाँ पर इसको किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ओबीसी में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर 55 से 60 के बीच में आएगा, ठीक है। ईडब्ल्यूएस में भी आप देख पाओगे यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर एससी और एसटी दोनों के यहाँ पे कट ऑफ्स रखे हैं, तो इसके बेसिस पे आपको देखने मिलेगा। सिमिलरली अगर मैं बात करता हूँ आपको, ये तो हमने बॉम्बे मुंबई जोन का रखा है, ठीक है। मुंबई, अगर आप मुंबई से भर रहे हैं, ये कट ऑफ्स अगर आपके क्लियर हो रहे हैं तो आपको यहाँ पर डेफिनेटली आप आगे की फर्दर के लिए तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं दूसरी बात करूं दोस्तों, यहाँ पर यहाँ पे साउथ सेंट्रल रेलवे जो सिकंदराबाद वाले हैं, तो दोस्तों यूआर को मैंने हाईलाइट यहाँ पर कर रखा है यूआर को, कि आप आसानी से यूआर के जो मेंबर होते हैं, बहुत सारे यूआर के मेंबर्स पूछ रहे होते हैं कि सर कितना कट ऑफ जाएगा, तो उसी से कंपेरिजन करते हैं ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो 58 से 62 देखने को मिलेगा, ठीक है। दोस्तों कई ऐसे जोन होते हैं जो मैं बात करूँ साउथ इंडिया के होते हैं या फिर नॉर्थ ईस्ट के, जिनके कट ऑफ बहुत कम जाते हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे मुंबई का 60 से पैंसठ हमने बात की थी और यहाँ पे अंठावन से बासठ बात करें यूआर के लिए, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं बात करूं दोस्तों ईस्ट सेंट्रल रेलवे जो हाजीपुर और पटना वाला एरिया है, उस पर अगर आप देखोगे दोस्तों वहां पे पटना में, बिहार में कॉम्पिटिशन बहुत है, ठीक है। वहां पे आप देखोगे हर बार का कट ऑफ जो है वो थोड़ा सा ऊपर होता है, ठीक है। इस बार यूआर का कट ऑफ जो हमने रखा वो पैंसठ से सत्तर के बीच में यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली है दोस्तों, कि इसके बीच में यहाँ पर कट ऑफ आने के चांसेस हैं, ठीक है। ओबीसी की अगर मैं बात करूं दोस्तों साठ से पैंसठ ही होगा, ईडब्ल्यूएस संतावन से बासठ, एससी का पचपन से साठ, एसटी का दोस्तों आपके सामने है, ठीक है। अगर मैं बात करूं यहां पर अगले उस पर बात करते हैं तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों यू यहाँ पर RRC north central railway Allahabad का, ठीक है। इलाहाबाद की अगर हम बात करें तो यहाँ पर दोस्तों 64 से 69, क्या दोस्तों 64 से 69 आपको देखने को यहाँ पर मिलेगी। ओबीसी में दोस्तों 60 से 65, ईडब्ल्यूएस में 55 से 60। दोस्तों लास्ट टाइम जो हमने यहाँ पर एएलपी का अगर आपने देखा होगा तो अजमेर जोन का सबसे ज्यादा गया था एएलपी में, ठीक है। सेकंड नंबर पे भोपाल था, फिर उसके बाद दोस्तों और भी जोन थे, इलाहाबाद भी उस जोन के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो उसमें भी ऐसे दोस्तों बहुत सारे हाई कट ऑफ गए थे, तो आपका दोस्तों वहां पे हाई देखने को मिलता है। इसलिए सिमिलरली दोस्तों आप देखोगे यूआर का यहाँ पे 64 से 69 आपको देखने को मिल रहा है। सिमिलरली आप देखो जयपुर का जो है वो आपको 60 टू 65 एकदम एग्जैक्ट बॉम्बे जैसा ही आपको यहाँ पर मुंबई जैसा ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर अगर मैं बात करूं बिलासपुर, बिलासपुर के लिए दोस्तों ये कट ऑफ है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे दोस्तों ये नी, नीचे जो यूआर है ये एकदम एग्जैक्ट सेम ऊपर वाला ही है, वो कॉपी हो गया शायद, तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा, ठीक है। 63 से 68 जो है वो आपका यूआर का रहेगा। बाकी आप यहाँ पर आप चेक कर सकते हो किसकी कितने कट ऑफ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों सिमिलरली कोलकाता के लिए, कोलकाता का भी आप चेक कर सकते हैं 60 टू 65 ही यहाँ पे भी चांसेस हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूंगा यहाँ पर कि आ, यहाँ पे जबलपुर, जबलपुर में लास्ट टाइम दोस्तों जो भोपाल जोन का था उसके बाद जबलपुर का भी हाईएस्ट गया था cut off. Similarly RRC group D की अगर मैं बात करता हूँ, वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे, यहाँ पे दोस्तों इसका डब्ल्यूसीआर जिसको हम कहते हैं उसका जोन भी है जबलपुर में, ठीक है, उसका भी कट ऑफ दोस्तों आपको देखने को मिल रहा है साठ से पैंसठ। मतलब यूआर में अगर मैं बात करूँ ना दोस्तों, ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, साठ से पैंसठ, पैंसठ से सत्तर, इससे ऊपर ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। और इसका रीज़न नीतीश सर ने अपने एक वीडियो में भी बताया था कि वहाँ पर बहुत से समय के बाद ही एग्जाम हो रहा है, ठीक है, तो बहुत से स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हो गया है, ठीक है, बहुत सारे पोस्ट लोग जो सिलेक्ट हो चुके थे पहले उन्होंने भी छोड़ दिया है क्योंकि उन, उनकी भी कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो चुकी है, ठीक है, तो इसकी वजह से दोस्तों गैप हो गया और जो वेटिंग लिस्ट था उसको क्लियर किया जाएगा, ऐसा यहाँ पर बताया था सर ने, है ना। और हम अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर आप भुवनेश्वर का देखोगे, भुवनेश्वर का देखिए कम जाता है, पचपन से साठ ही है, सिर्फ पचपन से साठ, ठीक है, तो जितने भी लोगों का पचपन से साठ के बीच में आ रहा है तो वो अपने फर्दर तैयारी के लिए जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे ओबीसी का तिरपन से अंठावन, ईडब्ल्यू का बावन से संतावन और एससी एसटी का यहाँ पे उनचास और यहाँ पे पैंतालीस है, ठीक है। सिमिलरली गुवाहाटी के लिए, गुवाहाटी में दोस्तों थोड़ा सा कंपटीशन रहता है, गुवाहाटी वाला आप देखोगे तो साठ से पैंसठ ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यूआर के लिए। और बाकी आप अपनी कैटेगरी वाइज भी चेक कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है, जितने भी लोग हैं। और अगर बात करूँ दिल्ली, दिल्ली भी दोस्तों ये भी कंपटीशन वाला जोन रहता है, तो साठ से पैंसठ, मतलब जो आपको कंपटीशन जहां पर आपको फाइट देखने को मिलेगी वहां पर साठ से पैंसठ ही देखने को कट ऑफ मिलेगी, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यहाँ पर है चेन्नई जोन, चेन्नई जोन जो कि साउथ का जोन है वहाँ पे थोड़ा कट ऑफ कम जाता है, ठीक है। ओबीसी वाला देखोगे तो तिरपन से अंठावन है, ईडब्ल्यूएस पचास से पचपन है, ठीक है। सिमिलरली गोरखपुर के लिए बात करें तो ये गोरखपुर में फाइट रहती है, यूपी में, बिहार में, एमपी में, ठीक है, राजस्थान में, यहाँ पर दोस्तों बहुत ज़्यादा कंपटीशन रहता है, जिसकी वजह से यूआर की कट ऑफ भी थोड़ा ज़्यादा ही जाती है। अगर मैं बात करूं दोस्तों यहाँ पर हुबली, दोस्तों हुबली जो है, अब अगर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर बताऊं कि हुबली यहाँ पर पचपन से साठ के बीच में आने के चांसेस है, ठीक है। ओबीसी का तिरपन से अंठावन और बाकी आप अपनी कैटेगरी वाइज भी चेक कर सकते हैं। सारे कैटेगरी दोस्तों हमने जो जितने भी जोन होते हैं उनके आपको एक एक करके कट ऑफ दिखाए, अगर आपने नहीं देखा तो उसको आप फॉरवर्ड या फिर यहाँ पे वो करके आप चेक कर सकते हो हर एक उसके लिए कट ऑफ, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे डरना नहीं है कि अगर आपका ये नंबर नहीं बन रहा है तो शायद कि हम तैयारी ना करें। आपको क्या करना है, आपको तैयारी शुरू रखनी है, ठीक है, क्योंकि जब आपके पास रिजल्ट निकल कर आएगा तो हो सकता है समय ज़्यादा ना बचे पीईटी के लिए, ठीक है।
यस, पीईटी के लिए तो कई सबको जितने भी एग्जाम देकर आए वो पीईटी के लिए जुट जाइए, जुट जाइए, ठीक है, क्योंकि बाद में टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। जैसे कि हम और भी एग्जाम की बात करें, प्री तो हम कर लेते हैं क्लियर या टीयर वन जो भी कहते हैं, उसके बाद जब रिजल्ट आता है ना उसके बाद काफ़ी कम टाइम रह जाता है, फिर हमारे अंदर डेडिकेशन आता है कि अब हम ओवर द नाइट, ठीक है, एक नाइट में आपको पता है कि कुछ नहीं होने वाला है, आपको यहाँ पर बहुत सारे कंसिस्टेंटली वे में आपको तैयारी करनी पड़ेगी, पूरा सिलेबस कवर करना पड़ेगा। बट पीईटी यहाँ पे तो आपको फिजिकली थोड़ा स्ट्रॉन्ग रहना है, तो इसलिए आपको जो भी आपका एक्सरसाइज वाला पैटर्न है उसको थोड़ा सा फॉलो करना शुरू कर दीजिए डेली बेसिस पर। और गाइज ऐसा नहीं है कि हम लोग अभी आरआरबी ग्रुप डी का एग्जाम देके बैठे हैं, ठीक है, तो अब ऐसा तो है ही कि हम लोग को ग्रोथ भी चाहते हैं लाइफ में, हम लोग हमेशा ऐसे नहीं रुकेंगे कि आरआरबी ग्रुप डी ही हमारा एम रहेगा, हमको आगे भी बढ़ना है। और गाइस आगे बढ़ने के लिए भी हमको पढ़ाई जारी रखनी है, तो इसलिए रुकना कभी नहीं है। क्योंकि देखो आपने जो आरआरबी ग्रुप डी का एग्जामिनेशन दिया है, आपको इतना तो पता है कि एग्जामिनेशन कैसे देना है, क्या क्या चीज़ें पढ़ के जानी है, कैसे हम लोग और इंप्रूव कर सकते हैं। और देखो जनरल अवेयरनेस, मैथमेटिक्स, रीजनिंग, ये चीज़ें ऐसी हैं जो कि सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में पूछी जाती है। गाइस मैं फिर से कहना चाहूँगा, जिसके घर में एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर नहीं आता है वो अपने घर में एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर लगाएंगे, जब तक तब जब तब तक लगाएंगे जब तक आपका एक अच्छे से अच्छी नौकरी नहीं लग जाती है या फिर गवर्नमेंट सेक्टर में नौकरी लग जाती है जो कि आप टारगेट कर रहे हो, ठीक है। फिर भी अगर आपको लगता है कि आपका एज का कंस्ट्रेंट आ रहा है तो गाइज स्टेट वाइज में भी जो स्टेट की वैकेंसीज होती है उसमें एज बहुत ज़्यादा लिमिट होती है, तो आपको वहां पर भी ट्राई करते रहना है, ठीक है। बाकी जो पैटर्न आप लोग पढ़ रहे हो, ठीक है, आपने एग्जाम दिया है, आपको बहुत अच्छा नॉलेज है, आपको बस ये छोटी सी चीज़ करनी है, कोई भी एग्जाम देने से पहले उस एग्जाम को एनालाइज करिए, प्रीवियस ईयर देखिए, फिर फर्दर उसका प्रिपरेशन चालू कर दीजिए, ठीक है। आप जॉब कर रहे हो तो जॉब के साथ भी कर सकते हैं, ठीक है। एक होता है ना डेडिकेशन कि हमको एक जॉब करना है, हम अगर मैं इस गवर्नमेंट जॉब में जाना चाहता हूँ तो मेरे को उसके लिए फाइट भी करना पड़ेगा, ठीक है। और कुछ टाइम का ये एक एक, एक ये फेज होता है, उसके बाद आपको पता है कि आप सिलेक्ट हो जाओगे, उसके बाद फर्दर आप प्रिपरेशन कर सकते हो अपने उसकी, ठीक है। बस एक बार सिलेक्ट होना या फिर एक बार प्लेस्ड होना बहुत अच्छी बात है। अगर यहाँ पर हो जाते तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं होते तो अपना कंटिन्यूएशन में रख, कंटिन्यूएशन में रखना है अपना प्रिपरेशन को। क्यों सर?
बिल्कुल बिल्कुल सर।
हम्म, तो गाइज आई थिंक ये था हमारा सेशन। हम ये on the demand, on popular demand बच्चों ने कहा कि सर एक बार एक सेशन ले आइए जिसमें हम लोग जान पाएँ कि रीजन वाइज क्या क्या कट ऑफ रह सकता है, हमने आपके लिए लेकर आए हैं, ठीक है। I hope कि ये हेल्पफुल हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको लगता है कोई भी आपका व्यू है तो उसको कमेंट में ज़रूर से डालिए कि सर हमारे जो एग्जाम, हमने जो एग्जामिनेशन दिया। अच्छा, ऑब्जेक्शन वाला भी आप रेज कर सकते हो कि ऑब्जेक्शन में अगर आपको लगता है कि कुछ क्वेश्चंस हैं, और गाइस इंडीड यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कुछ क्वेश्चंस अभी भी हैं, कुछ ऐसे जहाँ पर थोड़ा सा वेरिएशन आपको देखने को मिल रहा है, बट आपको लगता है कि ज़्यादा क्वेश्चंस का वेरिएशन, तो वो भी कमेंट सेक्शन में जरूर से मेंशन करिएगा। और गाइस हम्म,
और सर एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, बाकी लोग ये भी कमेंट कर सकते हैं वो किस जोन से बिलोंग करते हैं और उन्हों उनको कितने नंबर मिले, क्योंकि आफ्टर रिवाइज्ड आंसर की एक नया ही उनको देखने मिला होगा, कई जो क्लेम किया होगा बच्चों ने उनके सही भी होंगे, तो वो भी आप मार्क्स कमेंट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में विथ अपने जोन।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो आपको हम भी यहाँ पर देख पाएंगे कि आपका जोन में आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं और एकदम परफेक्ट यहाँ पर चीज़ें सेट हो पाएंगी।
यस यस, तो जानना बहुत ज़रूरी है, अवेयरनेस ज़रूरी है। और जिनको पता नहीं है, ठीक है, जैसे कि हमने क्या हुआ था, आंसर किया आ गया था, बट हमने किस कई कुछ कई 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 बच्चों को फ़ोन किया जानने के लिए कि आपका आंसर की रिवाइज हुआ है, तो उन्होंने कहा कि हमको पता ही नहीं कि आंसर की भी आई है। तो ये अवेयरनेस भी आपको रखना है कि आंसर की आई तो सबको पता होना चाहिए। अगर आपका कोई दोस्त है उनको नहीं पता तो उनको बता देंगे, ठीक है, क्यों अवेयरनेस ज़रूरी होता है। तो चलिए गाइस यहाँ पर आई थिंक सर अभी रैप अप करते हैं कि कुछ बताना चाहते हैं उससे पहले।
नहीं, बस मैं यही कहूँगा कि जिनके भी आने वाले दिनों में एग्जाम्स हैं और अभी जितने भी, क्योंकि अभी एग्जाम्स का दौर ख़त्म नहीं हुआ है, क्योंकि एसएससी सीपीओ होने वाला है, फिर उसके बाद सीजीएल होने वाला है, एमटीएस का नोटिफिकेशन आ चुका है, Delhi police head constable already चल रहा है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर हार नहीं माननी है और ये एक ऐसा दौर आ चुका है जहाँ पर सिलेक्शन आसानी से ले सकते हैं हम, बस हमें थोड़ा सा फ्रेम अपना बनाना पड़ेगा, स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा और तैयारी अपनी थोड़ी सी जारी रखनी पड़ेगी। तो सभी को Testbook की टीम की तरफ से बेस्ट ऑफ लक।
यस
और सर अगर आप कुछ कहना चाहें तो।
यस गाइस, तो फर्दर देख लेते हैं कि क्या ये सुपर कोचिंग के बारे में आपको बताना चाहूँगा। गाइस कोई भी एग्जाम क्लियर करने वाला ना तो उसके लिए आपको प्रिपरेशन के लिए मटेरियल चाहिए, पढ़ने के लिए क्वेश्चंस चाहिए। तो इस क्वेश्चन आपको Testbook प्रोवाइड करवाते हैं। दो सौ बीस से भी ज़्यादा कोर्सेज, पाँच से भी ज़्यादा सुपर टीचर्स हैं आपके पास, तीन हज़ार से भी ज़्यादा मॉक टेस्ट, दो सौ से भी ज़्यादा स्टडी नोट, मतलब कि आपको कंटेंट पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा मिल जाता है अब सेल्फ स्टडी करने के लिए। बेस्ट एसएससी के इंस्टीट्यूशन से आए कुछ फैकल्टीज है जैसे कि आप देख सकते हैं। कोई भी अगर आपका डाउट रहता है उसको रिजॉल्व किया जाता है थ्रू लाइव सेशन। तो गाइज इसको आप अवेल कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, लिंक ऑफ सुपर कोचिंग, जाइए अवेल करिए, एक्सप्लोर करिए, ज्वाइन कर सकते हैं सुपर कोचिंग आप, ठीक है। दो हज़ार के आसपास आपका रहता है अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, एक छः महीने का भी रहता है उसको भी आप ले सकते हैं।
और अभी सर एक्स्ट्रा वैलिडिटी ऑफर भी चल रहा है, जहां पर अगर आप बारह महीने का अगर कोर्स आप लेते हो तो आपको तीन महीना उसमें एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल रही है, मतलब एक साल के कोर्स के रेट पे आपको वहां पर पंद्रह महीने का मिल रहा है।
यस यस पंद्रह हम्म यस
तो आई गेस ये फायदेमंद भी रहेगा। और सारी डिटेल्स हमने आपको दे दी जो पॉपुलर डिमांड थी, तो करते हैं अभी इसको रैप अप।
हम्म चलिए तो गाइस करते हैं, अब मिल, मिलते रहेंगे अगले सेशन में। और गाइस यहाँ पर डेली बेसिस पर आपकी सुबह से शाम तक क्लासेस चलती है बिल्कुल फ्री में। आइए अटेंड करिए, नई चीज़ सीखिए, डेली बेसिस पर कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलेगा। तो चलिए करते हैं सेशन को यहीं और मिलेंगे अपने अगले आने वाले सेशन में। तब तक के लिए bye bye and take care guys.